नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। देखिए, ये तो सभी लोग जानते हैं कि मनुष्य एक जिज्ञासु प्राणी है, जिसकी जिज्ञासा कभी समाप्त नहीं होती है। वह छोटा हो या बड़ा हो, वह हमेशा ही आगे बढ़ना चाहता है, बड़ा बनना चाहता है। इसके लिए उसके मन में कई प्रकार के विचार उत्पन्न होते हैं और वह उनके लिए हमेशा प्रयासरत रहता है। कई प्रकार के कार्य वह करता है, कई चीज़ें वह अपने जीवन में आजमाता है आगे बढ़ने के लिए। हम भी आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से संबंधित हर व्यक्ति के आगे बढ़ने के लिए कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रकार की ग्रह स्थिति हो या वास्तविक जीवन से जुड़ी हुई चीज़ें हो, ऐसे संबंधित चीज़ें, उपाय आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए बड़े-बड़े आचार्यों द्वारा जो व्यक्ति को आगे बढ़ने के लिए, अपने भाग्य को चमकाने के लिए या जीवन में श्रेष्ठ बनना, श्रेष्ठ बनना ही भाग्य चमकाना, तकदीर चमकाना कहा जाता है, उसके लिए जो बताए गए नियम हैं, सूत्र हैं, पूर्व में भी हम आप लोगों के लिए लाए हुए हैं, तो आज भी आप लोगों के लिए तीन सर्वश्रेष्ठ ऐसे सूत्र लेके आए हैं जो कि मनुष्य, जैसा कि आप बाहर से देख रहे हैं कि टाइटल में कि छोड़ दे इन तीन चीजों को, इन तीन आदतों को, तो भाग्य विधाता को भी भाग्य बदलना पड़ता है। तो वो तीन चीजें बड़ी श्रेष्ठ मानी गई है, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हुआ हूं। सरल तरीके से संक्षिप्त में बहुत जल्द ही मैं आप लोगों को समझाऊंगा, तो बने रहिएगा। पहली चीज बताई गई है कि प्रातः काल जैसे ही आपकी नींद खुलती है वैसे ही बिस्तर को त्याग देना है, अवस्था कैसी भी हो। यदि आप नींद खुलने के पश्चात आप बिस्तर पे लेट रहे हैं, समय दे रहे हैं, तो समझ लीजिए कि आपको भी समय मिल रहा है, आप हर जगह पे लेट हो रहे हैं। तो ऐसा बताया गया है श्रेष्ठ आचार्यों द्वारा कि प्रातःकाल बिस्तर पे जैसे ही निद्रा खुले तुरंत ही बिस्तर का त्याग कर देना चाहिए। ये पहली सबसे बड़ी चीज बताई है। दूसरा बताया गया है कि दिन के समय भूलकर भी कभी नहीं सोना चाहिए, विशेष तौर पर मध्याह्न, जिसमें कि अक्सर नींद लगती है, उस समय पे समय को किसी अन्य जगह पे व्यतीत कर देना चाहिए। यदि जो व्यक्ति दिन में सोता है, कहते हैं उसमें भगवान सूर्य जाग रहे होते हैं, भाग्य विधाता भी कहा जाता है, चमकाने वाले होते हैं, पूरी सृष्टि को वह चमकाते हैं, रोशनी देते हैं, तो दिन में यदि सो जाए तो व्यक्ति के स्टार भी कुछ पीछे चले जाते हैं, यानी कि वो अपने जीवन में लेट होने लग जाता है। तीसरा बताया गया है, बड़ा महत्वपूर्ण है, साय के समय एक घंटा कम से कम, आधे से एक घंटा आप योगासन में एक ही मुद्रा में आप बैठ जाइए। आप बैठ के योगासन या एक मुद्रा रहनी चाहिए, बैठ जाइए कम से कम आधे से एक घंटा। और उसमें बताया गया है कि अपने बारे में आप विचार करिए, आप दिन भर की क्रियाओं पे विचार करिए और पूर्व की क्रियाओं पर विचार करिए। एक घंटा आपको एक ही स्थिति में ना हिलना है ना डुलना है। लगातार आप यदि ये तीन चीजें करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके जीवन में वास्तविक परिवर्तन आता है, जो कि लंबे समय तक पूरे जीवन भर चलता है और जो आपके जीवन को एक नए श्रेष्ठ मार्ग, जो कि तकदीर चमकाने वाला, किस्मत चमकाने वाला जिसे हम कह सकते हैं, उस मार्ग पे वो लेके जाता है। आपकी सोच स्वयं बदलने लगती है इन तीन प्रक्रियाओं से। और भी कई ऐसी चीजें बताई गई है, धीरे-धीरे हम आप लोगों के लिए लाते रहेंगे। ज्योतिष शास्त्र की जानकारी के साथ-साथ ये वो चीजें होती हैं जो आपको मोटिवेट करती हैं, आपको आपकी बुरी स्थितियों से निकालती हैं, और आप यदि आगे बढ़ रहे हैं और कोई बाधा उत्पन्न हो रही है, उन बाधाओं को भी ये चीजें दूर करती हैं। कुछ समय देना पड़ता है, बाद में व्यक्ति की आदतें बन जाती हैं। तो यदि ये छोटी सी जानकारी आप लोगों को पसंद आई तो आप वीडियो को आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबाइए, बहुत अच्छी जानकारी के वीडियो आपके होम स्क्रीन पे आने शुरू हो जाएंगे। तो मिलेंगे ऐसी किसी जानकारी के बहुत अच्छे जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।